दुनिया भर में तमाम तरह के जीव मौजूद हैं। जब आप इने पहली बार देखेंगे तो यकीन नहीं होगा कि ये सारे जीव प्रत्वी पर रहते हैं या किसी दूसरे क्रेपर। लेकिन आज हम आपको उन जीवों के बारे में बतानी जा रहे हैं जिनके बारे में ना त प्रत्रों के खिला प्रकरतिक रचार पड़ानी पदान करता है। आर्मडेलों का शरीर एक तरह से इन बुल्ट कवच होता है जो किसी बुलेट प्रूफ से कम नहीं है। कुछ रिपोर्ट्स में जिक्र मिलता है कि ये कवच इतना सक्त होता है कि इस पर गोलियों का भी अस सेट नहीं होता। सलोथ को दुनिया का सबसे आल से जानवर माना जाता है। ये अपनी जिन्दगी का 90% हिस्सा पेड़ पर सोते हुए गुजार देते हैं। इस जानवर की लंबाई 2 से 2.5 फीट के बीच होती है। सलोथ पेड़ों की कलियां और पत्ते खाते हैं। इनकी पचानी की प्रेक्रिया इतनी धीमी होती है कि एक पत्ते को पचाने में इन्हें 30 दिन लग जाते हैं। ये जानवर अपनी सांसों को 40 मिनट तक रोक सकते हैं। ये जानवर अपनी गर्दन को 270 डिग्री तक घुमा सकते हैं। लैंप्रे फिश है। लैंप्रे नाम की यह आर्किटिक महासागर में पाई जाती है जिसे देख कर किसी को भी डर लग जाए ऐसा माना जाता है कि अपने नुकीले दात और लंबी जीव वाली यह मचली एक बार किसी शिकार को पकड़ ले तो फिर उसका बचना लगबग नामुम्किन हो जाता है यह मचली अपने शिकार में पाया जाता है यह एक खास तरह का चूहा होता है लेकिन इसके इसके इसकन आम चूहों की तरह नहीं होती इसे करीब से देखने पर आपको पता चलेगा कि जैसे किसी ने इसकी इसकी निकाल ली हो नेग्ड मोल्ड रेट की खासियत ये है कि इसके शरीर पर एक भी बाल नहीं होता लेकिन इसके शरीर की चमड़ी किसी बुज़ुर्ग की तरह होती है बबल आई गोल्ड फिश बबल आई गोल्ड फिश की सबसे अनुकी किस्में से एक है इस मचली की दोनों आखों के नीचे दो बड़े बबल्स होते है इनी की वज़े से इस मचली का नाम बबल आई फिश पढ़ा इनकी आखों के पास के बबल्स में फ्लूट भरा होता है हलांकि शुरुवात में ये बबल्स नरशन नहीं होती जनकी तीन महिने बाद आखों में बलडर विक्सित हो जाता है लेकिन इन बबल्स की वज़े से ये मचली ठीक से तैर नहीं पाती आम तोर पर बबल फिश तीन से चार इंच तक पढ़ सकती है इनका जीवन काल 10 से 15 वर्ष का होता है तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हूँ तो प्लीज मिले चैनल को सबस्क्राइब करना ना बोले और इनमें से आपको सबसे अजीब जीब कौन सा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में सरूर बताएं थैंक यू